Welcome back दोस्तों। तो आज मैं आप लोगों के साथ soya chilli की recipe शेयर करने वाली हूँ, जिसे हम बहुत ही कम ऑयल का यूज़ करके बनाने वाले हैं और इसे बनाने में बेशक से आपको कितना भी समय लग जाए, लेकिन ख़त्म होने में पाँच मिनट भी नहीं लगते। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले एक पैन में आपको पानी के साथ एक चम्मच नमक डाल के सोयाबीन को पाँच मिनट के लिए बॉईल कर लेना है। उसके बाद उसे ठंडा करके यहाँ पे स्क्वीज़ करके इसका पूरा पानी निकाल लेंगे और इसे साइड में कर लेंगे। उसके बाद इसमें हम थोड़े से मसाले जैसे कि काली मिर्च का पाउडर, लाल मिर्च पाउडर और एक बड़े चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डाल के इसे मिक्स कर लेना है अच्छे से। उसके बाद इसे अच्छे से मिक्स कर लेने के बाद हम इसमें डालेंगे दो चम्मच कॉर्नफ्लावर और कॉर्नफ्लावर से इसके ऊपर हम कोटिंग करेंगे। और हल्का सा क्रंच लाने के लिए इसमें हम जो है चावल का आटा का यूज़ करेंगे। चावल का आटा डालने से अच्छे से कोटिंग और क्रंचीनेस आता है ऊपर से, जो खाने में बेहद टेस्टी लगता है। soya chilli में अक्सर क्या होता है ना कि हम उसे डीप फ्राई करते हैं, जिससे उसके अंदर बहुत ज़्यादा ऑयल चला जाता है। तो हम यहाँ पे इसे कम ऑयल में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी तरीके से बनाने वाले हैं और ये बिल्कुल भी चिम्मड़ जैसा नहीं लगेगा, बहुत ही ज़्यादा जूसी लगने वाला है। तो आप देख सकते हैं यहाँ कढ़ाई में मैंने दो बड़े चम्मच ऑयल लिया है और उसके बाद कोट किया हुआ सोयाबीन हम इसमें ऐड कर देंगे। अब हम यहाँ पे इसे शैलो फ्राई करेंगे। बहुत ही अच्छे से मीडियम फ्लेम पे, मीडियम टू हाई फ्लेम का यूज़ करके हमें इसे भून लेना है। डीप फ्राई करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं होती है। पता नहीं क्यों इसे ज़्यादातर लोग डीप फ्राई करते हैं। उससे क्या होता है कि ये ऑयल भी बहुत ज़्यादा अब्सॉर्ब कर लेता है। लेकिन आप इस तरीके से शैलो फ्राई कीजिए, टेस्ट में बिल्कुल भी कोई भी फ़र्क नहीं आएगा, बेहद टेस्टी बनके तैयार होगा ये। और ये देखिए, इस तरीके से डार्क ब्राउन होने तक हमें इसे फ्राई कर लेना है और उसके बाद इसे निकाल लेंगे। अब हमें कढ़ाई में दो बड़े चम्मच ऑयल डालना है और उसके बाद इसमें हमें बारीक कटा हुआ लहसुन ऐड करना है। उसके बाद बारीक कटी हुई हरी मिर्च डालेंगे। हरी मिर्च आप अगर थोड़ा सा स्पाइसी रखना है मेरी तरह तो आप क्वांटिटी बढ़ा दीजिए उसकी। और उसके बाद रफली चॉप किया हुआ शिमला मिर्च और ऑनियन हमें यहाँ पे ऐड कर देना है। उसके बाद हमें इसे एक से डेढ़ मिनट के लिए सौटे कर लेना है और तब तक हम यहाँ ग्रेवी तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पे आपके पास जो सॉस अवेलेबल हो, जैसे कि मैंने यहाँ पे डेढ़ चम्मच सेजवान चटनी, एक चम्मच soya sauce, vinegar, red chilli sauce, green chilli sauce और दो बड़े चम्मच टोमेटो केचप का यूज़ किया है। आपके पास कोई सॉस अगर ना हो तो आप स्किप भी कर सकते हैं और बाकी घर में जितने भी सॉसेस हैं वो अच्छे से इसमें डाल दीजिए। उसके बाद इसे मिक्स कर देना है और उसके बाद इसमें हम ऐड करेंगे स्वाद अनुसार नमक और एक चम्मच कॉर्नफ्लावर ऐड कर दीजिए। थोड़े से पानी डाल के उसे अच्छे से हमें मिक्स कर लेना है और ग्रेवी यहाँ पे हम तैयार कर लेंगे। ये देखिए, इस तरीके से हमारी ग्रेवी बनके यहाँ पे तैयार हो गई है।
और इसे हम अभी रखेंगे इस साइड में, क्योंकि हमारे यहाँ पे शिमला मिर्च और ऑनियन जब हमारे सौटे हो जाए तब हमें इसमें यहाँ पे सोयाबीन ऐड कर देना है। जो फ्राई किए हुए सोयाबीन है वहाँ पे इसे ऐड कर दीजिए और उसके बाद हमें इसमें सॉसेस ऐड कर देने हैं। जो ग्रेवी हमने बना के रखी है वो ऐड कर दीजिए और बहुत ही जल्दी और झटपट बेहद टेस्टी soya chilli बनके तैयार हो जाती है। और आप देख सकते हैं कि इतनी क्वांटिटी में मैं अपने घर में बना रही हूँ, जो कि बेहद पसंद है सभी लोगों को। और उसके बाद हरे धनिए के साथ गार्निश कर दीजिए। और हाँ, अगर आपके पास ग्रीन ऑनियन है तो वो डालना बिल्कुल भी ना भूलें। और ये हमारी बेहद टेस्टी soya chilli बनके तैयार है। तो रेसिपी वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताइएगा।